कि मिश्कार आप देखे हैं मैं एक सब्सक्राइब और मैं हूँ आपके साथ प्रिति गरुन पुरान जनातन धर्म की 18 महापूर्णों में से एक है माना जाता है कि गरुन पुरान में भगवान विश्क्राइब और उनके वाहन गरुन के बीच बादश्यत के जरी लोगों को नीदी, नियम, सदाचार, ग्यान, तप यग, आदि की बाते बताए गई हैं साथ है मृत्यू के बाद के संसकार, आतमा और तमाम लोकों का जिक्र किया गया है गरुन पुरान में मृत्यू के बाद सरीर के अंतिन संसकार से लेकर पिंडदान और तेरिवी तक का महत्वा बताया है यहां जान हैं कि मृत्यू के बाद पृंड़दान करना क्यों जरूरी होता है गुरू पुरान के नुसा मृत्यू के बाद बृत्वक्ति की आत्मा 13 दिनों तक अपने परिजनों के बीची रहती है वो फिर से सरीर में प्रिस कर जाना चाहती लेकिन वो ऐसे नहीं कर पाती इस दोरन आत्मा भूख और प्यास से तड़कती रहती है और रोती है इस बीच 10 दिनों तक आत्मा को इसके परिजनों दोरा जो पिंडदान किया जाता है उससे उसका सुक्ष मुसरीर बनता है आठवे दिन से पैर, नौवे और दसवे दिन भूख प्यास आधी उत्पन होती है इस पिंडदान से आत्मा को बलप्राप्त होता है जो से यम लोग तक की यात्रा करने में सक्षम बनाता है इसलिए गरूर पुरान में मरने वाले व्यक्ति के लिए दस दिनों तक पिंडदान जरूरी बताये गया है माना जाता है कि जिस व्यक्ति के परिजन उसके लिए पिंडदान नहीं करते हैं लोगों की आतमा को यम दूत तेरवे दिन घसेटे विए यम लोग तक ले जाते हैं ऐसा वक्ती प्रेत बर्विकर इदे उदे बटकता रहता है पिंड दन के बाद तेरवी के दिन चम्रितक के परिजन तीरा ब्रह्मानों को भूच कराते हैं तो आतमा को प्रेत यूनी से मु कि मुदलिया।